संपूर्ण हिंदुस्तान के, संपूर्ण विश्व के इतिहास में अगर भारत का इतिहास निकाल लो तो पीछे कुछ बचेगा ही नहीं, और भारत के इतिहास में अगर राजस्थान का इतिहास बाहर निकाल दो पीछे इतिहास में कुछ बचेगा ही नहीं। और राजस्थान के इतिहास में भी भाई मेवाड़ का इतिहास निकाल दो फिर पीछे कुछ नहीं। और मेवाड़ के इतिहास में भी महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, अमर सिंह और महाराणा प्रताप का इतिहास निकाल दो तो फिर बचा ही क्या है। इसीलिए जब जब इतिहास की बात आती है राजस्थान को अग्रणी रूप से याद करते हैं। वरना Britain, France, Germany, Japan, Japan के लोग छोटी छोटी आंखें खुलती नहीं, फिर भी वो मरुस्थल में क्या देखना आते हैं? या कुछ खाने को नहीं, कुछ पीने को नहीं। हमारे पूर्वजों का इतिहास देखना आते हैं, हमारी कल्चर देखना आते हैं, हमारा रहन सहन, इतने डेजर्ट के अंदर लोग किस परिस्थितियों से गुजर कर यहाँ पर रहते हैं। हमने मरुस्थल की कर दी ऐसी की तैसी, पूरा हरा भरा कर दिया। पूरे विश्व का पहला ऐसा मरुस्थल है थार का मरुस्थल जिसमें सर्वाधिक आबादी रहती है, सर्वाधिक जैव विविधता वाला मरुस्थल है तो वो थार का मरुस्थल है। मरुस्थल नाम रख दिया हमने तो क्या हो गया, हमने मरुस्थल के अंदर देखो खजूर की खेती कर ली, बेर की खेती कर ली, स्ट्रॉबेरी की खेती कर ली मरुस्थल में, अनार के बाग लगे हुए हैं बाड़मेर जैसलमेर में। बताओ मरुस्थल भी याद रखेगा मैं कहाँ आ गया। नमस्कार प्यारे साथियों, Online Sarthi यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका मित्र संपत राज। कैसे हैं आप सभी? स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। राजस्थान में कोई भी वैकेंसी की तैयारी करो थे, चाहे CET करो, चाहे ग्रेजुएशन लेवल की करो, चाहे पशु परिचर करो, Bstc करो या फिर पीटीटी, एलडीसी करो या फिर पटवारी करो, कुछ भी तैयारी करो, राजस्थान जीके का नवीनतम पाठ आपको पढ़ना पड़ेगा। हाँ मैं ये कह रहा हूँ, राजस्थान का जिला दर्शन आपको पढ़ना पड़ेगा। जिला दर्शन की सीरीज शुरू कर दी गई है, मैंने अभी तक नहीं देखे, इससे पहले पांच वीडियो ऑलरेडी डाल चुके हैं, तो आप वो कंप्लीट देखना। आज अपन पढ़ेंगे बाड़मेर जिले को, और बाड़मेर जिला अब इंपॉर्टेंट इसलिए बन गया है, इंपॉर्टेंट तो था ये, ज़्यादा इसलिए बन गया है क्योंकि इससे बालोतरा अलग हुआ है। बचा हुआ बाड़मेर में अब क्या रहा है वो पढ़ना है, बाड़मेर ने क्या खोया और क्या पाया है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज अपनी क्लास रहेगी जिला बाड़मेर। वैसे धोरों के अंदर ये बाड़मेर बहुत प्रसिद्ध है, मेवा नगरी के नाम से बाड़मेर आज तक राजस्थान को बहुत सी चीज़ें दी हैं, चाहे वो उद्योग के अंदर ले लो, चाहे खनिज के अंदर ले लो, या फिर पर्यटन के रूप में ले लो। संपूर्ण बाड़मेर की चर्चा आज इस क्लास के अंदर मात्र 10 मिनट ले रहा हूं। ये 10 मिनट आप दे देना, वीडियो स्क्रिप्ट मत करना। 10 मिनट के अंदर बाड़मेर जिले का एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होना दूंगा। हाँ सही कह रहा हूँ, एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होगा बाड़मेर जिले का। बस मिनट चाहिए 10, तो 10 मिनट कंटिन्यू देखिएगा क्योंकि इसके बाद में आपको मिलेगी इसकी एमसीक्यू। तो चले अपन बाड़मेर जिला शुरू करते हैं। इससे पहले आप मेरा वीडियो फर्स्ट बार देख रहे हैं तो Online Sarthi टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा। ते करो ना करो कोई फर्क को नहीं पड़े, पर भाई तुझे अगर CET की तैयारी करो थे, पशु परिचर की करो, कोई भी करो राजस्थान के अंदर, आप इस टेलीग्राम से जुड़ते हैं तो आपको हर प्रकार की इंफॉर्मेशन मिलती है। आपके भर्ती से रिलेटेड कोई भी न्यूज हो, कोई पीडीएफ हो, कोई नोट्स हो, हर प्रकार की चीज़ आपको इस पर मिलेगी। ये मेरी हेल्पलाइन नंबर है, व्हाट्सएप नंबर डाल रखे हैं, आप ये व्हाट्सएप नंबर है अपने फ़ोन में सेव कीजिएगा और इससे मैसेज कीजिएगा कि आप राजस्थान में किसकी तैयारी कर रहे हो।
मैं अभी भी बता देता हूं कि CET, BSTC हो, पीटीटी हो या फिर पशु परिचर हो या राजस्थान की अन्य कोई वैकेंसी हो, मैं जब आया था मार्केट में उस समय भी मैंने एक बात बताई थी कि मैं आप लोगों के लिए काम करूंगा। जैसे मैंने पशुपालन की नोट्स तैयार कर दिए हैं, बहुत जल्द आपको मिल जाएंगे, उसी प्रकार CET और BSTC पे भी काम करने वाला हूं। तो आप क्या करिएगा, इस पे आपके केवल नाम और किस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं मैसेज डाल दीजिएगा, हमारी टेक्निकल टीम आपको समय रहते रिप्लाई करेगी। बात करते हैं जिला बाड़मेर की। चलो बाड़मेर जिले की मैं बात करूं, पहले बाड़मेर कुछ और था, अब कुछ और है। Online Sarthi ऐप की मैं बात करूं तो ऐप लॉन्च हो चुका है, अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया है तो ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती करो। मैं अभी तक तो कोई भी इसका चार्ज लिया नहीं है। इसके ऊपर विगत परीक्षाओं में आए हुए सारे पेपर डाल रखे हैं, पशुपालन के सारे मॉडल पेपर डाल रखे हैं। अब BSTC, CET और PTT, पटवार और LDC का इसके ऊपर मटेरियल डाला जा रहा है। राजस्थान सब इंस्पेक्टर वाले भी इस चीज़ को मिस मत करना, आप ऐप डाउनलोड कीजिएगा। मेरा काम करने का तरीका और पढ़ाने का तरीका आपको समझ में आ रहा है तो 5 स्टार की रेटिंग दीजिएगा। लिंक कहाँ मिलेगा? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा लिंक, ठीक है ना। चलो अब हम बात करें बाड़मेर जिले की। मेर ही मेर, ये रहा आपके सामने बाड़मेर। मरु लोमड़ी बाड़मेर के अंदर बहुत प्रसिद्ध हैं। जैसलमेर के अंदर गोडावण पक्षी और मरु लोमड़ी दोनों हैं। पर जिला जब जिले के अंदर सबसे पहले अपन जो शुभकरण डाले थे उस समय मरु लोमड़ी दिया गया बाड़मेर को। बाड़मेर का जोधपुर से सटा हुआ काफ़ी क्षेत्र कट गया था। कटने का मुख्य कारण जिला बालोतरा नया बनना का। जब बालोतरा जिला नया बना था तो बाड़मेर का काफ़ी जिला अलग हो गया था, काफ़ी हिस्सा अलग हो गया था। बचा हुआ बाड़मेर भी कम नहीं है। आज भी बाड़मेर में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं और किन किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना चाहिए जो राजस्थान में बार बार पूछी जाती है, विगत परीक्षाओं में पूछी गई, वो सारी चीज़ें अपन बात करेंगे। बचे हुए बाड़मेर में देखो भाई, बचा हुआ बाड़मेर भी इतना बड़ा है तो सोचो पहला बाड़मेर कैसा होगा। बचे हुए बाड़मेर की मैं बात करूं, आपके सामने रहा ये बाड़मेर। इस बाड़मेर के अंदर वर्तमान के अंदर उपखंड कितने हैं और तहसीलें कितनी हैं। काफ़ी उपखंड निकल गए हैं, फिर भी बचे हुए देखे तो बाड़मेर खुद उपखंड है। गडरा रोड, जहाँ पर इंदिरा गांधी का अंतिम पॉइंट, जीरो पॉइंट इंदिरा गांधी का गडरा रोड बाड़मेर। और भाई तुम राजस्थान के कोई भी कोने से देखो फर्क नहीं पड़ता है, पर बाड़मेर जाए तो गडरा जी के लड्डू जरूर खा के आना, यहाँ के प्रसिद्ध है गडरा रोड बाड़मेर। अगर हाँ आप में से कोई बाड़मेर से मेरा वीडियो देख रहा है जरूर कमेंट कीजिएगा, और आप में से किसी ने गडरा जी के लड्डू खाए हैं तो भी कमेंट कीजिएगा, क्योंकि बाड़मेर मरुस्थल के अंदर है पर भाई है बहुत बढ़िया जिला, मुझे पता है क्योंकि मैंने बाड़मेर को विजिट किया है अच्छे से। हम बात करते हैं बाड़मेर में गडरा रोड, रामसर, रामसर, रामसर की अपने रुकमा देवी मंगनिहार गायिका बहुत प्रसिद्ध गायिका हुई थी। चौहटन बाड़मेर का गोंद प्रसिद्ध है, वो गोंद जो साल के साल लड्डू करते हैं, पुरुषों के नहीं महिलाओं के, ध्यान रख लेना।
बच्चे के जन्म पर महिलाओं के जो लड्डू करते हैं उसमें जो गोंद डाला जाता है वो गोंद चौहटन बाड़मेर का प्रसिद्ध है। जटपटी चौहटन बाड़मेर की प्रसिद्ध है। अभी आपको पूरे बाड़मेर विजिट कराएंगे, पूरा बाड़मेर विजिट कराएंगे तो आपको पहले यह देखना जरूरी है कि बाड़मेर की भौगोलिक स्थिति क्या है, वहाँ का भौतिक स्वरूप क्या है, वहाँ का क्लाइमेट क्या है, वहाँ के लोगों का खान पान रहन सहन कैसा है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। गुड़ा मालानी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है भाई, गुड़ा मालानी, सेडवा और सियू, क्योंकि मेरे पास ऑफलाइन बच्चे बाड़मेर के बहुत ज़्यादा आते हैं। बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, नागौर, गंगानगर के बच्चे आते हैं, धौलपुर के बच्चे आते हैं, सवाई माधोपुर के बच्चे आते हैं, भरतपुर के बच्चे आते हैं। चलो वो बात की बातें हैं, फिलहाल अपन बाड़मेर की ओर चलते हैं। शिव, हाल ही शिव बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रहा था रविंद्र सिंह भाटी की ओर से। कहते हैं ना भाई ये रेगिस्तान की धरती है, यहाँ पर के तो धूड़ और के हीरा दो ही निपजते हैं, तो इन धूड़ से ही हीरे निकलते हैं। तो देख लियो भाई, तो पूरे राजस्थान में तेल का मचा रखा है एक अकेले बंदे ने। तो वो शिव तहसील आ जाएगी। बाबा रामदेव जी का जन्म स्थान से संबंधित भी बात करेंगे। लो भाई बाड़मेर जिले की बात करा तो इसका जो शुभंकर है वो मरु लोमड़ी है। यहाँ पर मरुद्भिद वनस्पति पाई जाती है। वनस्पति कैसी पाई जाती है भाई? बाड़मेर के अंदर जो वनस्पति पाई जाती है वो मरुद्भिद वनस्पति है। इस वनस्पति की विशेषता यह होती है, इसे जीरोफाइट वनस्पति भी किया जाता है, यानी कि झाड़ी जैसी वनस्पति होती है। जो मरुस्थलीय क्षेत्र में वनस्पति होगी उसकी मुख्य पहचान है कि उसके कांटे होंगे वो बड़े होंगे, इतने बड़े बड़े कांटे होंगे, पत्ती बिल्कुल छोटी होगी। जहाँ पर पानी की कमी होगी वहाँ पेड़ के कांटे बड़े होंगे और पत्ती बिल्कुल छोटी होगी। वो मरुद्भिद वनस्पति के अंदर आती है। जैसे मैं बात करूं आग का पेड़, बबूल का पेड़, जैसे आ जाएगा बेर का पेड़, केर का पेड़, फोग का पेड़। फोग एक संदेशवाहक रोकड़ा है। जब मानसिंह मारवाड़ में आया था राव चंद्रसेन का पीछा करते हुए राय सिंह, तो उस समय उन्होंने एक बात कही थी कि माँ परदेसी लोग अकबर माने तेड़िया, तू क्यों आई फोग। यानी कि ये फोग एक संदेशवाहक रोकड़ा होता है जो आदमी की खबर देता है। तो फोग है, ऐसी काफ़ी चीज़ें हैं जो यहाँ पर पाई जाती हैं। सर्वाधिक अनुप्रस्थ बालू का स्तूप पाए जाते हैं। बालू का स्तूप यानी कि अनुप्रस्थ हैं, रेखीय हैं, अनुदैर्ध्य हैं, तारानुमा है, पैराबोलिक है, बरखान है, ये सब के सब रेत के टीले के प्रकार हैं। इसमें जो अनुप्रस्थ रेत के टीले हैं वो सर्वाधिक बाड़मेर और जोधपुर में पाए जाते हैं। राजस्थान की जब भूगोल पढ़ेंगे तो सारे के सारे सारे के सारे रेत के टीले पढ़ेंगे, पर फिलहाल बात करते हैं बाड़मेर की। अब बाड़मेर जिले को बारह सौ छियालीस ईस्वी में बरहड़ देव ने बसाया था। ब से बाड़मेर, ब से बारह सौ, ब से छियालीस।
देखो बाड़मेर की स्थापना 1246 में बरहड़ देव ने की थी। याद हो गया कि नहीं हो गया? बोलो बरहड़ देव, बाड़मेर, बारह सौ छियालीस चेप दो, तो बारह सौ छियालीस में बाड़मेर की स्थापना बरहड़ देव ने की थी। उपनाम इसे मालानी नाम से जाना जाता है। श्रीमाल राजस्थान की दुबई, आय हाय, राजस्थान की दुबई नाम से बाड़मेर को जाना जाता है। थार नगरी, शिवकूप, किरातकूप, बहुत से बाड़मेर के नाम हुए। बालोतरा अलग हो गया, वरना इसको मेवा नगरी के नाम से भी जानते थे। अब बालोतरा को जानेंगे, ठीक है ना। राजस्थान के पश्चिमी भाग में पाक सीमा पर स्थित है। ये एक ऐसा जिला है जो पाकिस्तान के साथ सीमा का निर्धारण करता है। अब वर्तमान में पांच कर रहे हैं, पहले चार ही कर रहे थे। अब बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, अनूपगढ़, गंगानगर, गंगानगर, अनूपगढ़, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर। राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा सर्वाधिक सीमा निर्धारित करने वाला पाकिस्तान के साथ जिला है वो बाड़मेर है, 210 किलोमीटर। बिल्कुल नहीं, 210 तो गंगानगर करता है, बाड़मेर करता है 228 किलोमीटर। कितनी करता है भाई? 228 किलोमीटर। गुजरात के साथ भी करता है, 14-15 किलोमीटर करता है, वो अंतर्राज्यीय हो जाएगी। अब एग्जाम के हिसाब से क्या ध्यान रखना, बाड़मेर के मुनाबाव रेलवे स्टेशन है से पाकिस्तान के खोखरापार के बीच में एक ट्रेन चलाई गई थी। अब वर्तमान में वो ट्रेन नहीं चल रही है, ये ट्रेन 2006 की बात थी, ठीक है ना। तो अब वर्तमान में तो बंद कर रखा है, पर ये मुनाबाव रेलवे स्टेशन के बारे में बार बार पूछा गया है, जो बाड़मेर में है। कहाँ पर है भाई? बाड़मेर में। ट्रेन का नाम था थार एक्सप्रेस। ये ट्रेन 18 फरवरी 2006 को चलाई गई। आ गई ना बात, 18 फरवरी 2006 को चलाई गई थी। मालानी के नाम से बाड़मेर को जाना जाता है। कोयला प्रोजेक्ट सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? बाड़मेर में। कोयला प्रोजेक्ट सबसे ज़्यादा बाड़मेर में। अब चाहे वो कोसलू ले लो, चाहे वो कपूरडी ले लो, चाहे वो जालीपा ले लो, सब के सब बाड़मेर के अंदर हैं कोयला प्रोजेक्ट। अभी बताऊंगा। अब यहाँ से सवाल आ रखा है, उत्तरलाई सैन्य हवाई अड्डा किस जिले में है? ये एक सेना का हवाई अड्डा है और उत्तरलाई है जो बाड़मेर के अंदर है। एग्जाम में आ चुका है, आर्थिक समीक्षा के हिसाब से पूछा जाता है। तुम CET की तैयारी करो, ऐसे हल्के में मत लेना। तुम किसी भी राजस्थान में तैयारी करो, हल्के में कतई मत लेना। न तो इस चैप्टर को लेना और न ही मुझे लेना, मैं अभी बता देता हूँ, क्योंकि भाई ये क्लास 10-15 मिनट की है, पर इसके अंदर गागर में सागर है। उत्तरलाई का बार बार एग्जाम पूछा गया है। उत्तरलाई जो सैन्य हवाई अड्डा है वो बाड़मेर में है। अभी गए ही हैं त्योहार पत्थरमार होली। पत्थरमार होली है वो आपके बाड़मेर जिले में खेली जाती है। पत्थरमार होली बाड़मेर की। कपड़ा फाड़ होली है वो पुष्कर की प्रसिद्ध है। तानीकाट होली बीकानेर की प्रसिद्ध है। देवर भाभी होली है वो ब्यावर की प्रसिद्ध है। लठमार होली है महावीर जी का मंदिर करौली और कोडामार होली भिनाई की प्रसिद्ध है। गोबर के कांडे की होली डूंगरपुर की प्रसिद्ध है।
राजस्थान के कल्चर का चैप्टर है, जब कल्चर पढ़ाएंगे तो अच्छे से अच्छे से पढ़ाएंगे। अब हम प्रमुख तेल क्षेत्र की बात करें तो देखो मंगला आ गया, भाग्यम आ गया, ऐश्वर्या, रागेश्वरी और विजय विजया, ये सब के सब आपके तेल के क्षेत्र के नाम हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रमुख कोयला क्षेत्र हैं शिव, कोसलू, कपूरडी, जालीपा, ये कोयला क्षेत्र है जो अभी मैंने बताया था। और अच्छी गुणवत्ता वाले जो कोयला है वो लिग्नाइट के भंडार कपूरडी में। अच्छी गुणवत्ता कोयले की, कोयला होता है जैसे लिग्नाइट है, एंथ्रासाइट है, बिटुमिन्स है, ये कोयले के प्रकार होते हैं। इसमें लिग्नाइट प्रकार का जो कोयला है वो सर्वाधिक कपूरडी में निकलता। कहाँ पर? कपूरडी। नॉर्मलता है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट ले लिया है तो आगे बात करें अपन, नेक्स्ट बात करते हैं। ये लो भाई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से निकल कर आएगा आपके सामने। बाड़मेर की मैं सीमाओं का निर्धारण तीन प्रकार से कर सकता हूँ। एक, अंतर्राज्यीय सीमा किन के साथ लगाता है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा और किन पड़ोसी जिलों के साथ सीमा का निर्धारण करता है वर्तमान के अंदर बाड़मेर। तो हम वर्तमान की बात करें तो अंतर्राज्यीय सीमा है गुजरात के साथ लगभग चौदह किलोमीटर की, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान के साथ लगाता है दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर की, और इनके पड़ोसी जिले के साथ सीमा लगाता है तो बाड़मेर है वो जैसलमेर के साथ सीमा लगाता है, बाड़मेर है वो बालोतरा और सांचौर, ये दोनों नए जिले बने हैं, बालोतरा और सांचौर। सांचौर तो जालोर से लगा हुआ है और बालोतरा बाड़मेर से लगा हुआ है, दोनों के साथ सीमा का निर्धारण करता है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट हो गए ना। चले, बाड़मेर से संबंधित एग्जाम में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट तथ्य कौन कौन से हैं, और यहां से लिख के ले लो, एग्जाम में सवाल आएगा। सवाल कहां कहां से आएगा, किस प्रकार से आएगा। जद मैं पैदा हुआ, थे पैदे हुए, थाको जन्म रियो, या उन्हों पहला कोई एग्जाम रियो, उसमें भी ये सवाल आ रहा था, आज भी आ रहा है। गिरल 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 लिग्नाइट आधारित, गिरल लिग्नाइट आधारित। तो भाई अब भी इनको सही कर लो। गिरल हैं वो राज्य का पहला लिग्नाइट आधारित जो बिजली घर हैं वो गिरल हैं। गडरा का जो शहीद स्मारक उन्नीस सौ पैंसठ याद ही होगा आपको। इंदिरा गांधी नहर परियोजना का अंतिम बिंदु है वो गडरा रोड बाड़मेर। कहाँ पर है भाई? गडरा रोड बाड़मेर। इंदिरा गांधी नहर आपके सतलज नदी से लाई गई है, हरी के बैराज से। ये नहर लाने की पूरी प्लानिंग महाराजा गंगा सिंह की थी। कंवर सेन इस नहर के इंजीनियर हुए। ये नहर हनुमानगढ़ जिले में लाई गई और हनुमानगढ़ जिले से बीकानेर में पानी लाया तो जैसलमेर वाला ने किया बापूड़ा मानी दो थोड़ा घणो पानी, तो बाड़मेर वाले ने बाल्टियां लेके खड़े हुए, भाई हमें भी डालो, हमने क्या गलती की, हम भी मरुस्थल में रहते हैं। सरकार का प्रोजेक्ट था कि संपूर्ण मरुस्थल के अंदर दे। आज मरुस्थल का ऐसा कोई जिला नहीं है जहां पर इंदिरा गांधी नहर का पानी नहीं आता है।
बाड़मेर जिले में नर्मदा नहर का भी पानी आता है, इंदिरा गांधी नहर का भी पानी आता है। तो थोड़ो सब्र करो बाड़मेर वाला, पाँच दस साल और सब्र करो, जे नदी जोड़ो अभियान भारत रो सफल रहेगो तो थाके पानी पानी कर दिया, ठीक है नहीं। पूरा बाड़मेर हरा भरा हो जाएगा, पूरा जैसलमेर हरा भरा हो जाएगा, पूरा नागौर हरा भरा हो जाएगा, ठीक है ना, अगर भाग्य ने साथ दिया तो। देखो भाई, रामसर की एक विकलांग गायिका है रुकमा मंगनियार, बहुत इंपॉर्टेंट है। किराड़ू राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। खजुराहो मध्य प्रदेश की एक मिंदर की शैली है। राजस्थान का मिनी खजुराहो है वो आपके बंडदेवरा है, वो बारा के अंदर है। के नाम से प्रसिद्ध दसवीं और ग्यारहवीं सदी विष्णु और शिव मंदिरों की प्रतिष्ठित है या प्रसिद्धि है। रामदेव जी, इनका जन्म उंडू कश्मीर के अंदर हुआ था, वो बाड़मेर के अंदर है, शिव तहसील में है। कोटड़ा दुर्ग प्रसिद्ध है और खड़ताल वादक सदीक खां वो भी प्रसिद्ध है। सदीक खां भी बाड़मेर के अंदर प्रसिद्ध है। बाड़मेर हमारा राजस्थान की है भाई। यहाँ पर राजस्थान के अंदर बाड़मेर जिले में और पूरे संपूर्ण राजस्थान की बात करूँ तो मनक रहे पूरा भारत में तो राजस्थान में रहे। इसीलिए राजस्थान के बारे में एक ऐसी कहावत प्रचलित हुई थी कि थड़ ऊंचा धड़ सींचरा। थड़ का मतलब होता है रेत के बड़े बड़े धोरे। यहाँ पर बाड़मेर जैसलमेर में बड़े बड़े धोरे मिलेंगे, जितना गहरा और ऊंचा धोरा होगा उतना ही पानी क्या होगा, गहरा। इसीलिए कहा जाता है, इस कहावत प्रचलित हुई, थड़ ऊंचा जल सींचरा कामण लंबा केस, और नर पटे धर निपजे ओई मरुधर देश। यानी कि यहाँ रेत के टिल्ले बड़े बड़े और पानी मिलेगा बहुत गहरा। थड़ ऊंचा जल सींचरा कामण लंबा केस, महिलाओं के औरतों के जो बाल होते हैं वो बड़े लंबे लंबे होते हैं। दर पटे नर निपजे ओई मरुधर देश, या ऐसे नर या ऐसे सूरवीरों का जन्म हुआ जो शीश कटने के बाद भी युद्ध करते हैं। ये केवल केवल राजस्थान में, संपूर्ण हिंदुस्तान के संपूर्ण विश्व के इतिहास में अगर भारत का इतिहास निकाल लो तो पीछे कुछ बचेगा ही नहीं। और भारत के इतिहास में अगर राजस्थान का इतिहास बाहर निकाल दो पीछे इतिहास में कुछ बचेगा ही नहीं। और राजस्थान के इतिहास में भी भाई मेवाड़ का इतिहास निकाल दो फिर पीछे कुछ नहीं। और मेवाड़ के इतिहास में भी महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, अमर सिंह और महाराणा प्रताप का इतिहास निकाल दो तो फिर बचा ही क्या है। इसीलिए जब जब इतिहास की बात आती है राजस्थान को अग्रणी रूप से याद करते हैं। वरना Britain, France, Germany, Japan, Japan के लोग छोटी छोटी आंखें खुलती नहीं, फिर भी वो मरुस्थल में क्या देखने आते हैं? या कुछ खाने को नहीं, कुछ पीने को नहीं, हमारे पूर्वजों का इतिहास देखने आते हैं।
हमारी कल्चर देखना आते हैं, हमारा रहन सहन, इतने डेजर्ट के अंदर लोग किस परिस्थितियों से गुजर कर यहाँ पर रहते हैं। हमने मरुस्थल की कर दी ऐसी की तैसी, पूरा हरा भरा कर दिया। पूरे विश्व का पहला ऐसा मरुस्थल है थार का मरुस्थल जिसमें सर्वाधिक आबादी रहती है, सर्वाधिक जैव विविधता वाला मरुस्थल है तो वो थार का मरुस्थल है। मरुस्थल नाम रख दिया हमने तो क्या हो गया, हमने मरुस्थल के अंदर देखो खजूर की खेती कर ली, बेर की खेती कर ली, स्ट्रॉबेरी की खेती कर ली मरुस्थल में, अनार के बाग लगे हुए हैं बाड़मेर जैसलमेर में। बताओ मरुस्थल भी याद रखेगा मैं कहाँ आ गया। और देखो धीरे धीरे ये अब टेक्नोलॉजी बढ़ते हुए कितने खनिज निकलते हैं, कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोल, सबके सब मरुस्थल में भरे पड़े हैं। तो भाई अब मरुस्थल धीरे धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, अपना विकसित हो रहा है। अब आप बात करा देखो बाटुडा का कुआं है जिसे रेगिस्तान का जलमहल कहते हैं। थार का गड़ा तो कहते हैं चांदन नलकूप को, वो जैसलमेर में कंफ्यूज मत होना। और ये रेगिस्तान का जलमहल, आई बात समझ में। थार का जो जलमहल है, थार का घड़ा है वो चांदन नलकूप को कहा जाता है जो जैसलमेर में है। ये रेगिस्तान का जलमहल है जो बटाडू का कुआं है। संगमरमर का बना भव्य कुआं बाड़मेर की बायतू पंचायत समिति के अंदर है। इसका निर्माण ठाकुर गुलाब सिंह द्वारा किया गया। कुछ ऐसी चीजें थी जिसका निर्माण ठाकुर, सामंत या फिर भामाशाह द्वारा किया जाता था। या गुलाब सिंह जी का नाम लिया जाएगा। आलम जी का धोरा, यहाँ पर आलम जी का जेतमल जी राठौड़, आलम जी का वास्तविक नाम था जेतमल राठौड़। जेतमल राठौड़ का यहाँ पर भव्य मंदिर है। दाता की बाड़मेर जिले के अंदर बहुत असीम कृपा है। और इस आलम जी के धोरे को घोड़ों की तीर्थ स्थली कहा जाता है। धोरीमना में इनका मेला लगता है। आलम जी का धोरा घोड़ों की तीर्थ स्थली के रूप में प्रसिद्ध है। आलम जी का मूल नाम था वो जेतमल राठौड़ था। मूल नाम क्या हो गया रवि? जेतमल राठौड़ हो गया। चौहटन बाड़मेर, कपिलेश्वर महादेव मंदिर, हापाकोट दुर्ग, पांडवों से संबंधित स्थल, विरात्रा माता का मंदिर सबसे इंपॉर्टेंट। चौहटन के अंदर विरात्रा माता का मंदिर है जो भोपों की कुल देवी है। जो भोपे होते हैं ना देवी देवताओं के मंदिर में, उन भोपों की भी कुल देवी है तो वो विरात्रा माता है। और विरात्रा माता का मंदिर है बाड़मेर के अंदर, तो भोपों की क्या हो जाएगी? कुल देवी। कितना इंपॉर्टेंट है। सुइयों का मेला चौहटन के अंदर लगता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल आ रखा है। इसे अर्ध कुंभ माना जाता है। सुइयों का जो मेला चौहटन बाड़मेर में आयोजित होता है इसको अर्ध कुंभ कहा जाता है। और मारवाड़ का कुंभ है उसे बाबा रामदेव जी के मेले को कहा जाता है, जो आपके रुणेचा जैसलमेर में आयोजित होता है। कहां पर? रुणेचा जैसलमेर में। गोंद के लिए प्रसिद्ध है, अभी हमने बात की थी, गोंद के लिए प्रसिद्ध है। गोंद के लिए चौहटन बाड़मेर प्रसिद्ध है गोंद के लिए। जोधपुर के मिर्ची बड़े प्रसिद्ध है। जोधपुर के दूध के लड्डू प्रसिद्ध हैं। हम बात करें घेवर है वो जयपुर का प्रसिद्ध है। मावा है वो पेड़े, मावा के पेड़े चिड़ावा के प्रसिद्ध है। कचौरा नसीराबाद का प्रसिद्ध है। कचौरी कोटा की प्रसिद्ध है।
खीर मोहन है वो गंगापुर सिटी के प्रसिद्ध हैं। तिलपट्टी है वो ब्यावर की प्रसिद्ध है। रसगुल्ले हैं वो लूणियावास जोधपुर और आपके बीकानेर के प्रसिद्ध हैं। भुजिया बीकानेर के प्रसिद्ध हैं। तो खान पीन के लिए चमचम है वो पोखरण के प्रसिद्ध हैं। चमचम कहाँ के प्रसिद्ध हैं? पोखरण के प्रसिद्ध हैं। मावे के बाटी डूंगरपुर के प्रसिद्ध हैं। हाँ, आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो बताइए आपके गांव का क्या प्रसिद्ध है, ताकि कभी मैं तुम्हारे उधर आने के अगर कोई संभावनाएं बनती हैं तो मैं वो ज़रूर टेस्ट करके जाऊंगा। तो आप किस ज़िले से मेरा वीडियो देख रहे हैं, फर्स्ट बात, और वहाँ का कोई प्रसिद्ध चीज़ है तो ज़रूर लिखना कि भाई मैं फलाना गांव या फलाने ज़िले से हूँ और मेरे यहाँ की यह प्रसिद्धि है। तो ये राजस्थान की प्रसिद्धि है, ऐसे ही मेल मिलाप होगा। अगर आप कोई ऐसी चीज़ जानते हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। रोमा देवी को कौन नहीं जानता भाई, तेल का मजा दिया इसने। रोमा देवी बाड़मेर, नारी शक्ति 2019 के पुरस्कार से, सशक्त नारी शक्ति 2019 के पुरस्कार से जिसे सम्मानित किया गया, नारी शक्ति पुरस्कार 2019 से जिसे सम्मानित किया गया वो रोमा देवी बाड़मेर की है। राजस्थान में एक समाज सेविका व भारतीय पारंपरिक हस्तकला कारीगरी है। रूमा देवी को भारत में महिलाओं के लिए सर्वोच्च नागरिक सम्मान नारी शक्ति पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया। वो कौन सी देवी थी? वो रूमा देवी थी। कौन सी देवी? रूमा देवी। और क्या पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में? तो देखो भाई, ये अभी हमने जो बाड़मेर में बात की थी, आ देख लो भाई, आ रूमा देवी कितनी फूट रही है, फूट रही नो काम है, ठीक है ना। ये राजस्थान की हस्तकलाओं को बरकरार रखती है। और बाड़मेर, इतना बाड़मेर रेगिस्तान से अंदर ये इंटरनेशनल लेवल पर सम्मानित होकर रही भाई। भारत तो छोड़ो, भारत के बाहर भी रूमा देवी का नाम चलता है। हमारे यहाँ महिलाओं का नाम इंटरनेशनल लेवल पर अच्छे अच्छे कार्यों में चलता है, तो उसमें एक रूमा देवी का भी नाम है। पूरे बाड़मेर क्या, पूरे राजस्थान को हिला के रख दिया इन्होंने, ठीक है ना, क्योंकि काम बोलता है जनाब। रूमा देवी, ये रहा आपके विरात्रा माता के मंदिर, और विरात्रा माता का मंदिर भव्य है। बाड़मेर की छोटी सी पहाड़ियों के अंदर ये एक अच्छा मंदिर बना हुआ है। किराड़ू बाड़मेर का भव्य मंदिर, जिसे राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है ना, किराड़ू बाड़मेर। देखिए भाई कितना प्यारा मंदिर है। आओ हम बाड़मेर की विजिट करते हैं। तो ये विरात्रा माता का मंदिर है। जब भी कभी बाड़मेर जाने का अवसर मिले, बाड़मेर जाने का जिंदगी अवसर दे, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। पहला विरात्रा माता का मंदिर, किराड़ू का मंदिर, आलम जी का धोरा बाड़मेर, जरूर देख कर आना, आलम जी का धोरा बाड़मेर। उसके बाद ये रूमा देवी जिन्होंने संस्कृति और हस्तकला को बढ़ावा दिया। बटाडू का कुआं जो भी हमने पढ़ा बाड़मेर के अंदर, ये बटाडू का कुआं है। गिरल लिग्नाइट आधारित जो बिजलीघर है, ये आपके गिरल लिग्नाइट हो गया। और उत्तरलाई सैन्य हवाई अड्डा बाड़मेर का है। उत्तरलाई सैन्य हवाई अड्डा कहाँ का प्रसिद्ध हो गया भाई? मेर ही मेर बाड़मेर। कहाँ का हो जाएगा? बाड़मेर का। ओके, ब भाग वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो राजस्थान के अंदर पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं। आप लोगों के बी पार्ट्स के जो नोट्स हैं वो कंप्लीट हो गए हैं, लगभग आपको 10 तारीख तक मिल जाएंगे, ऐसा पूरी संभावना है। 10 तारीख तक आपको मिलने की पूरी संभावना है। तो ये जो पशु परिचर के जो नोट्स हैं वो मेरे खुद के हाथ के लिखे हुए नोट्स हैं। एनसीईआरटी किताबों पर आधारित आंकड़े लिए गए हैं इसमें, वो भी तथ्यपूर्ण हैं। पूर्णतम नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित मैंने सारी सारी चीज़ें ले रखी है इसमें। हस्तलिखित थ्योरी के साथ वस्तुनिष्ठ प्रश्न का मतलब एमसीक्यू प्रत्येक टॉपिक के साथ में मिलेंगे आपको। सारथी डोज के रूप में सरल तथा सार गर्भित, साथ में एक सारथी डोज दिया है, वो डोज हर किसी को नहीं मिलेगा और वो डोज ले लेना, जिंदगी की गलती मत करना, बेड़ा पार लग जाएगा। अब ये जो नोट्स हैं, ये नोट्स हैं ये आपको बहुत जल्द मिलने वाले हैं, ठीक है ना भाई। ये नोट्स आपको बहुत जल्द मिलने वाले हैं, ओके। तो मस्त रहेगा, आपको ये जल्द ही मिल जाएंगे। आ जाओ भाई, अब कुछ क्वेश्चन है वो क्वेश्चन कर लेते हैं बाड़मेर जिले के, साथ साथ में एमसीक्यू करने हैं और देखने हैं आपके कितने राइट हो रहे हैं, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन आ गया है, विरात्रा मात्रा किसकी कुलदेवी है? बोपो की, गुजरों की, मीणा की या फिर भील की? विरात्रा माता किसकी कुलदेवी है? कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया है, आंसर आपके सामने है, बोपो की कुलदेवी। किसकी कुलदेवी हो जाएगी? बोपो की। घोड़ों की तीर्थ स्थली के रूप में प्रसिद्ध है बाटूडा का कुआं, आलमजी का धोरा या किराड़ू और चौहटन। आलमजी का धोरा बाड़मेर। आलमजी का जो धोरा बाड़मेर है वो आपके, इसे कहा जाता है घोड़ों की तीर्थ स्थली। और आलमजी का वास्तविक नाम था जेतमल राठौड़। आलमजी का वास्तविक नाम हो जाएगा जेतमल राठौड़ और दोरीमना बाड़मेर। कहाँ पर हो जाएगा भाई? दोरीमना बाड़मेर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से किसे रेगिस्तान के जल महल के रूप में जाना जाता है? बटाडू का कुआं, चांद बावड़ी, अदालज कुआं, राजाओं की बावड़ी। बटाडू का कुआं बाड़मेर, जिसका नाम, जिसका जो निर्माण है वो गुलाब सिंह जी ने करवाया था, संगमरमर से बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा था बटाडू का कुआं, ये रहा आपके सामने, ये देखो, ये ये वाला, ये ये बटाडू का कुआं है जो संगमरमर से बना हुआ है, ठीक है ना। तो ये आपके बटाडू का कुआं है, वो जल महल के नाम से, रेगिस्तान के जल महल के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से किसे राजस्थान का तेल क्षेत्र नहीं माना जाता है? ऐश्वर्या, मंगला, गंगा, रागेश्वरी।
तो यहाँ पर बाड़मेर की मैं बात करूं, निम्न में से राजस्थान के बाड़मेर, बाड़मेर का तेल क्षेत्र कौन सा नहीं है? तो वो गंगा नहीं है, ठीक है ना। ऐश्वर्या है, मंगला है और रागेश्वरी है, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने, बाड़मेर में अच्छी गुणवत्ता वाले लिग्नाइट के भंडार कहाँ पर पाए गए हैं? मेटा, पलाना, कपूरडी, बरसिंहसर। तो कपूरडी के अंदर बाड़मेर के एकदम लिग्नाइट आधारित जो कोयले हैं वो सबसे ज़्यादा बाड़मेर जिले में पाए जाते हैं, वो भी कपूरडी के अंदर। बालोतरा जिला बनने के पश्चात बाड़मेर में उपखंड व तहसीलें की संख्या कितनी रह गई? जब बालोतरा अलग हुआ तो उपखंड और तहसील हटी, तो अब वर्तमान के अंदर आठ उपखंड और बारह तहसीलें रह गई। आठ उपखंड और बारह तहसीलें, कौन कौन सी है बारह तहसीलें? तो ये रही भी आपके सामने, बाड़मेर, गडरा रोड, रामसर, चौहटन, धोरीमना, गुड़ामलानी, सेवड़, सेड, सेड़वा और शिव। ये तहसीलें हैं बाड़मेर, बाड़मेर ग्रामीण, बटाडू, गडरा रोड, रामसर, चौहटन, धनाऊ, धोरीमना, गुड़ामलानी, नोखड़ा, सेड़वा और शिव। तो ये तहसीलें और उपखंड आपके सामने रहे ना। छाप लेना, नोट्स बना लेना, ठीक है ना, नोट्स बना लेना, अभी बता रहा हूँ। अब हम बात करें हैं अगले क्वेश्चन की, तो ये रहा भाई आपका क्वेश्चन अगला। निम्नलिखित में से किस शहर को पहले मालानी के नाम से जाना जाता था? तो बाड़मेर शहर को पहले मालानी के नाम से जाना जाता था। किस जानवर को बाड़मेर का शुभकरण घोषित किया गया था? तो वो जब तैंतीस जिले थे उस समय बाड़मेर का जो शुभकरण था वो मरु लोमड़ी था। क्या था भाई? मरु लोमड़ी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान में लिग्नाइट पर आधारित प्रथम विद्युत गृह गिरल गांव में स्थापित किया गया है, ये स्थान किस जिले में है? बाड़मेर में। गिरल लिग्नाइट आधारित है वो बाड़मेर जिले में है। आपके ऑप्शन में आएगा जोधपुर, फलोदी, ध्यान रख लेना। क्या हो जाएगा? बाड़मेर। चौहटन बाड़मेर में आयोजित होने वाला वह मेला जिसे अर्ध कुंभ के नाम से जाना जाता है, और अर्ध कुंभ कहा जाता है सुइया का मेला चौहटन बाड़मेर को, ठीक है ना। चुंदी तीर्थ मेला ये तो जैसलमेर में आयोजित होता है। पाकिस्तान की सीमा रेखा को सर्वाधिक स्पर्श करने वाला राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा जिला जैसलमेर करता है चार सौ चौंसठ किलोमीटर, जबकि बाड़मेर है वो दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर करता है, दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर। गंगानगर दो सौ दस और बीकानेर एक सौ अड़सठ किलोमीटर करता है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान के खजुराहो के नाम से किस शहर को जाना जाता है? किराडू, कोटा, जैसलमेर। तो किराडू ही है, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बिल्कुल आपके सामने है अगला question. Thar express link express एक अंतर्राष्ट्रीय रेलवे का भारतीय पक्ष में कौन से रेलवे स्टेशन जो जोधपुर को कराची पाकिस्तान से जोड़ता था वो बाड़मेर का मुनाबाव था। कौन सा था भाई? बाड़मेर का मुनाबाव क्षेत्र था, वो इसके आपस में लिंक करता था। अगला क्वेश्चन, खड़ताल वादक सदीक खां का संबंध किस जिले से है? सवाल आ रखा है, सवाल फिर आएगा, सवाल फिर बनने की पूरी संभावना है। सदीक खां खड़ताल वादक था और खड़ताल वादक सदीक खां का संबंध बाड़मेर जिले से था। कौन से जिले से था? बाड़मेर जिले से।
भाई जो मैं पढ़ाया आपको कंटेंट पसंद आ रहा है, जो मैं एमसीक्यू करवा रहा हूँ आपको लग रहा है कि वास्तव में हमारे एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं वास्तव में आपके सारथी के रूप में काम कर रहा हूँ, तो एक ज़रूर कमेंट कीजिएगा मेरे लिए। और आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मन नहीं लगे तो इंस्टाग्राम बना रखा है उसको भी फॉलो कर लीजिएगा। कोई डाउट आ रहा है, बात करनी है, कुछ क्वेश्चन पूछने हैं, कोई डाउट सॉल्यूशन करना है तो व्हाट्सएप नंबर दिए हैं, उस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिएगा, आपको रिप्लाई मिलेगा, ठीक है ना। टेक्निकल टीम आपको रिप्लाई देती है, समय रहते हैं तो मैं भी आपके कभी कभी रिप्लाई पढ़ता हूं, तो आप उसके ऊपर ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा, ठीक है ना। अब हम बात करें तो ये हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, आप इसे फॉलो कर सकते हैं। Online Sarthi, official online Sarthi नाम से, ये ऑफिशियल Online Sarthi नाम से है। आप सब लोगों के प्यार से आज इसके ऊपर टेन के का परिवार हो गया है। मैंने तो एक ऐसी शुरुआत की थी कि बच्चों को मोटिवेट जरूरी है, मोटिवेशन जरूरी है। पढ़ाई फालतू रीला देखते चमक चलो चमक चलो और फालतू चीज़ें करते, इससे अच्छा ये देख लो। क्यों देख लो? क्योंकि मैं मोटिवेट करता हूँ, पढ़ाई में मन लगेगा, अपने घर के हालात बताता हूँ, इसमें पढ़ाई कैसे करनी वो बताता हूँ इसके अंदर। तो फालतू चीज़ें से अच्छा ये देखो ना अपनी। तो इंस्टा आईडी पे मैंने मात्र और मात्र तीस बत्तीस पोस्ट डाली, जिसमें मेरे टेन के परिवार हुआ। आप सबका ये परिवार है, तो आप लोगों ने जो सपोर्ट दिया है, मुझे लगता है कि ये परिवार और आगे ऐसे ही बढ़ेगा और चलता रहेगा ये तो सब चीज़ें। पर मेन मुख्य उद्देश्य है पढ़ाई पे, पढ़ाई पे ध्यान देने के लिए सारथी पशु परिचर एमसीक्यू ये विशेष रूप से पशु परिचर विद्यार्थियों के लिए बना रखा है। इसके ऊपर डेली एमसीक्यू आते हैं, यहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस सेट करो। और अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया भाई तो ऐप डाउनलोड कर लो। आप भले किसी की भी तैयारी करो, आप पहले ऐप डाउनलोड करो। आप थे CET करो, ग्रेजुएशन लेवल की करो, B S T C P T T सबका मटेरियल डालने वाला है इसमें। ऐप डाउनलोड करो और पढ़ाने का तरीका पसंद आवे ताकि समझ में आ रहा है तो इसके ऊपर फाइव स्टार की रेटिंग दो, ताकि हमें भी काम करने की ऊर्जा मिले, मोटिवेशन मिले आप लोगों से। काफ़ी बच्चों ने बहुत प्यारे प्यारे कमेंट कर रखे हैं अलग अलग ज़िलों से। मैं फलाने ज़िले से बोल रहा हूँ, बच्चा मैसेज करा मैं करौली ज़िले से बोल रहा हूँ, मैंने आज तक करौली नहीं गया, पर देखो मैं करौली में आप तक पहुँचने का माध्यम है आप सभी लोग, क्योंकि आप सभी लोगों ने प्यार दिया, सपोर्ट दिया, तो मैं मेरे वीडियो है ज़्यादा चले और ज़्यादा चले तो मैं राजस्थान के उन सभी गांव ढाणी मोहल्ले तक पहुंचा जिनको मेरी ज़रूरत थी। तो आप लोगों का प्यार ऐसे ही मिले। मैं कहता हूं कि कहता है ना कि भाई वो तिनका भर का सहारा देना, दरिया बन के लौटा देंगे, ठीक है ना। तो अगर आप एक कदम बढ़ाते हो काम करने के लिए तो हम चार चार कदम बढ़ाएंगे, क्योंकि पढ़ने वाले विद्यार्थी बहुत अच्छे लगते हैं। क्लास आ रही है कंटिन्यू और आती रहेगी। मैं बहुत बड़ी आपको एक और सरप्राइज देने वाला हूँ कि Online Sarthi के ऊपर एक पूरी टीम लेकर आने वाला हूँ। पूरे स्टाफ की फैकल्टी आएगी और पूरी की पूरी टीम आपके ऊपर काम करेगी। अब तो एक दो दिनों में उसका शेड्यूल जारी हो जाएगा, मेरा भी हो जाएगा और उनका भी हो जाएगा। काफ़ी बच्चे कहते हैं सर क्लास कंटिन्यू करो, रेगुलर करो, रेगुलर रहेगी, थोड़ा वक्त तो दो, रेगुलर रहेगी, वादा है। तुम्हारे एग्जाम से पहले सिलेबस रिवीजन सब करवा दूंगा, ठीक है ना। थोड़ा सा टाइम, अब कंटिन्यू क्लास आ रही है, आती रहेगी, ठीक है ना। तो ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, फर्स्ट बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी तक हाँ देखो भाई मैं बता देता हूँ, ये नोट्स हैं, अभी तक मैंने लिमिटेड ही बनाए हैं। कहाँ गए भाई नोट्स, नोट्स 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 कहाँ गए, ये रहे। अभी तक ये लिमिटेड नोट्स बनाए हैं, तो आप हमारे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर दीजिएगा किन किन को ये नोट्स चाहिए, ताकि हमें पता चले कि भाई कितना क्या है। तो मैं क्या कि ये लिमिटेड ही रहेगा, ज़्यादा मैं वो फालतू माथा फोड़ी वाला काम नहीं करेंगे। जिन बच्चों को वास्तविक रूप से ज़रूरत है हमारे नोट्स की, उन तक ही पहुँचाएंगे। तो व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज डाल दीजिएगा कि सर मुझे नोट्स चाहिए, मेरा ये नाम है, ताकि जब भी मेरे पास नोट्स आ जाएंगे हाथ में तो सबसे पहले आपको देंगे। तो लिमिटेड नोट्स रहेंगे, आप मैसेज डाल दीजिएगा। जो मेरा Online Sarthi परिवार डेली देखता है, कंटिन्यू मेरी क्लास से लेता है, नोट्स बनाते हैं, मैं प्राथमिकता उन सब लोगों को सबसे पहले दूंगा, ठीक है ना। धन्यवाद, जय हिंद, मिलते हैं एक फिर वीडियो में।